नमस्कार दोस्तों, नव वर्ष का प्रारंभ होने जा रहा है। यह नव वर्ष धनु राशि वाले जातकों के लिए क्या खुशखबरी लेकर आएगा दोस्तों? क्या उनके सभी सपने पूरे होंगे? गोचर में ग्रहों की स्थिति क्या उनके फेवर में रहेगी? सभी ग्रहों से उन्हें पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा या फिर अशुभ परिणामों की उन्हें प्राप्ति होगी पूरे वर्ष? हम इस वीडियो में पूरी विस्तृत जानकारी जानेंगे दोस्तों। राहु और केतु ने 18 अगस्त 2017 के बाद अपना राशि परिवर्तन किया है। राहु और केतु 7 मार्च 2019 को अपना राशि परिवर्तित करेंगे। राहु 7 मार्च बारह बज के पंद्रह मिनट रात से आपके सेवेंथ हाउस में आ जाएँगे दोस्तों। पहले वह अष्टम भाव में विराजित थे और ये पुनर्वसु नक्षत्र में गोचर करेंगे। केतु 7 मार्च को बारह बज के पंद्रह मिनट रात से आपके फर्स्ट हाउस में आ जाएँगे। पहले वह सेकंड हाउस में थे दोस्तों और ये उत्तराषाढ़ नक्षत्र में गोचर करेंगे। क्या ये राहु और केतु आपके जीवन में कुछ शुभ परिणाम आपको देकर जाएँगे इस वर्ष या अशुभ परिणाम देकर जाएँगे, हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों। गुरु 30 मार्च को 8 बजे दिन से आपके फर्स्ट हाउस में आ जाएँगे और 22 अप्रैल को ग्यारह बज के तीस मिनट दिन से वापस से वह ट्वेल्थ हाउस में आ जाएँगे दोस्तों और फिर 5 नवंबर को वापस वे फर्स्ट हाउस में आ जाएँगे। यानी कि पूरे वर्ष गुरु का यह राशि परिवर्तन आपके जीवन में बहुत अधिक बदलाव ला सकता है दोस्तों। शनि 30 अप्रैल को वक्री होंगे और 18 सितंबर को मार्गी हो जाएँगे दोस्तों। ये गोचर में ग्रहों की स्थिति आपके पूरे वर्ष बनी रहेगी और इन्हीं ग्रहों की स्थिति के अनुसार ये राशिफल तैयार किया गया है और ये चंद्र राशि के अनुसार तैयार किया गया है। इन ग्रहों के कारण हमारे जीवन पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, चलिए आइए जानते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं बात करती हूँ स्वास्थ्य की दृष्टि से आपका 2019 किस तरीके से रहने वाला है। यदि आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत शनि कमजोर अवस्था में है और गुरु भी मारक है तो आपको बहुत अधिक स्वास्थ्य की दृष्टि से समस्याएं उत्पन्न हो सकती है दोस्तों। आपके लीवर संबंधी परेशानी हो सकती है, हार्ट संबंधी परेशानी कोई हो सकती है या फिर डायबिटीज से आप ग्रसित हो सकते हैं। कमर दर्द, जोड़ों में तकलीफ, कंधों में दर्द इत्यादि की कोई समस्या हो सकती है। लेकिन इसके विपरीत यदि आपके गुरु अच्छी अवस्था में है और शनि भी शुभ अवस्था में है तो आप अपने आप को बहुत अधिक स्वस्थ महसूस करेंगे दोस्तों। ये गोचर का मिलान आपके जन्मपत्रिका से अच्छा शुभ मिलान होता है तो आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे दोस्तों। और यही मिलान यदि आपके अशुभ होता है तो आपको फिर अशुभ परिणामों की प्राप्ति होती है दोस्तों। इसलिए बेहतर स्वास्थ्य के लिए आप अपने स्वास्थ्य का पूरे वर्ष ध्यान रखेंगे तो आप अपने जीवन में बहुत अधिक हर्षोल्लास से 2019 गुजार पाएंगे दोस्तों। यदि आप खुद ही अस्वस्थ होंगे तो आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत कोई भी राजयोग बन रहा हो, गोचर में भी बहुत अच्छी गोचर में ग्रहों की स्थिति है, लेकिन हम उसको भोग नहीं पाते हैं क्योंकि पहला सुख ही निरोगी काया होता है दोस्तों। यदि आप खुद स्वस्थ रहेंगे तभी जीवन में आप आनंद उठा पाएंगे हर सुख का। इसलिए स्वस्थ होना बहुत अधिक आवश्यक है। इसलिए आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे, योग व मेडिटेशन का सहारा लेंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों।
अब हम बात करते हैं व्यापार व जॉब में क्या परिणाम आपको प्राप्त होगा। इस वर्ष मध्य की साढ़े साती शनि का प्रभाव आपको हृदय में रहेगा। शनि के कारण जहां ज्यादा परेशानी होती है वहीं गोचर में अन्य ग्रह योग आपकी मदद करेंगे दोस्तों। अर्थात शनि के कारण यदि आपको समय समय अनुसार यदि मानसिक परेशानियों का सामना अपने व्यापार में जॉब में करना होता है तो अन्य ग्रहों के गोचर के कारण आपको शुभ परिणामों की प्राप्ति होगी दोस्तों, जिसके प्रभाव से ग्रह आपके लिए कुछ कमी के साथ साथ कुछ अनुकूल स्थितियां भी उत्पन्न करेंगे दोस्तों। आपके रुके हुए कार्यों में नए सिरे से प्रगति के परिणाम आपको मिलना प्रारंभ होंगे। इस वर्ष अपने व्यवसाय में आप ऐसे उपक्रम नए सिरे से शुरू करना चाहेंगे जो आप कई वर्षों से अपने मन में संजोए थे। आप अपने कारोबार में पहले की अपेक्षा अधिक मेहनत व ध्यान केंद्रित कर पाएंगे। इस वर्ष व्यवसायिक लाभ आपको मई से आगे के समय प्राप्त होगा जब शनि आपके वक्री हो जाएंगे। यदि आपके शनि शुभ अवस्था में है तो शनि की साढ़े साती का आपको बहुत अधिक शुभ परिणाम प्राप्त होगा दोस्तों। शनि हमारी जन्मपत्रिका के ऊपर बहुत अधिक डिपेंड करता है दोस्तों। यदि धनु राशि वाले जातक हैं आप और आपके साढ़े साती गोचर में बन रही है तो उसका आपको शुभ परिणाम भी प्राप्त हो सकता है और अशुभ परिणाम भी प्राप्त हो सकता है। वह कैसे होगा दोस्तों? आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत यदि शनि की दशा व अंतर्दशा चल रही है और वह शुभ अवस्था में है, यानी कि पंचम भाव के स्वामी है या आपके नवम भाव के स्वामी है, आप स्वयं लग्नेश ही है, तो आपको बहुत अधिक शुभ परिणामों की प्राप्ति होगी। इसके विपरीत यदि शनि आपके अशुभ अवस्था में है, अर्थात छह आठ बारह में विराजित है या फिर वह नीच के हो गए हैं, तो शनि की साढ़े साती में आपको बहुत अधिक कष्टों का सामना करना पड़ता है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि शनि हमेशा हमें नेगेटिव रिजल्ट ही देते हैं। कई बार शनि जीवन में हमारे को बहुत कुछ दे पाते हैं, वह हमारी जन्मपत्रिका के ऊपर भी डिपेंड करता है दोस्तों। यदि आप ये राशिफल देख रहे हैं तो आप अपनी जन्मपत्रिका को भी देखकर ये जान पाए कि आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत शनि शुभ अवस्था में है या फिर अशुभ अवस्था में है। यदि वह अशुभ अवस्था में है तो शनि की साढ़े साती के कारण आपको बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, जिससे आप छोटे छोटे उपाय यदि शनि से रिलेटेड करेंगे तो आपके जीवन में बहुत अधिक उनसे लाभ की प्राप्ति होगी दोस्तों। और इसके विपरीत यदि शुभ है तो आपको बहुत अधिक उन्नति का सामना इस समय करना पड़ता है दोस्तों। हर मुकाम पर आपको उन्नति प्राप्त होती है। जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे, नौकरी से, व्यवसाय से, घर परिवार से, उस समय आपको तरक्की बहुत अधिक प्राप्त होती है दोस्तों। मार्च के बाद व्यवसाय व नौकरी में आपको थोड़ी बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है जब आपके केतु का गोचर आपके फर्स्ट हाउस में होगा दोस्तों, लेकिन गुरु के कारण आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। गुरु आपके जब फर्स्ट फर्स्ट हाउस में आएंगे तो उससे आपको शुभ परिणामों की प्राप्ति होगी व्यापार की दृष्टि से, क्योंकि गुरु की सप्तम दृष्टि आपके व्यापार हाउस पे पड़ती है, जिससे हम यही कहते हैं कि गुरु यदि आपके जन्मपत्रिका के अंतर्गत शुभ अवस्था में है तो वह आपको कुछ न कुछ जरूर शुभ परिणाम प्राप्त करवाएगा। लेकिन जब जब गुरु का गोचर आपके ट्वेल्थ हाउस में स्थित होगा, अर्थात 22 अप्रैल के बाद आपकी थोड़ी बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन 5 नवंबर के बाद फिर आपकी स्थिति सुदृढ़ होगी दोस्तों।
इस तरीके से आपको 2019 में मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी दोस्तों व्यापार व जॉब से रिलेटेड। यदि आप नौकरी चेंज करने की भी सोच रहे हैं तो आप 22 अप्रैल के बाद करेंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। और यदि आपको नए जॉब ऑफर्स भी प्राप्त होते हैं तो आप अपनी सूझबूझ से यदि एक्सेप्ट करेंगे तो फ्यूचर में आपको बहुत अधिक लाभ की प्राप्ति होगी दोस्तों। यदि आप बेरोजगार हैं तो नई नौकरी के आपको बहुत अधिक अच्छे अवसर भी प्राप्त होंगे। अब हम बात करते हैं आर्थिक दृष्टि से आपका 2019 किस तरीके से रहेगा। आपको इस वर्ष काफी काफी समय से रुके हुए धन की प्राप्ति होगी दोस्तों। विवादास्पद लेनदारी प्राप्त होने के भी योग बन रहे हैं। यदि आप नौकरी में एरियर, फंड, पेंशन इत्यादि के मामले यदि आपके अटके हुए हैं तो जनवरी से मई के बीच आपके पक्ष में मामला आ सकता है, यानी कि आपके उसमें फैसला होगा जिससे आपको लाभ की प्राप्ति होगी दोस्तों। कारोबार में कार्य कुशलता आपकी बढ़ेगी। दूसरों, दूसरी तरफ किराएदारी इत्यादि से भी आपकी अतिरिक्त आमदनी होने के भी योग बन रहे हैं दोस्तों। आपको अपने व्यवसायिक अनुमानों से शेयर मार्केट से भी अच्छी आमदनी प्राप्त हो सकती है। लेकिन आप पूंजी निवेश करने से पहले बहुत ही सोच समझकर यदि आप पूंजी निवेश करेंगे तो वह आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा। अन्यथा केतु आपके फर्स्ट हाउस में विराजित है और शनि भी यदि आपके जन्मपत्रिका के अंतर्गत कमजोर अवस्था में है और केतु यदि मारक हो गया तो वह आपकी बुद्धि को भ्रमित कर सकता है दोस्तों। उस समय लिया गया निर्णय आपके फ्यूचर के लिए बहुत अधिक हानि पहुंचवा सकता है। इसलिए पूंजी निवेश करते समय आप बहुत ही सतर्कता बरते दोस्तों। कागजी कार्रवाई भी यदि आप पूरी करके रहें, रखेंगे तो वह आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा। इस अन्य ग्रहों के शुभ परिणामों के कारण आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होने के भी योग इस समय आपके बन रहे हैं। अब हम बात करते हैं घर परिवार की दृष्टि से देखा जाए तो 2019 आप लोगों के लिए क्या कहता है। शादी, विवाह, शिक्षा, स्वास्थ्य, देखभाल जैसे आपके दायित्व पूरे होंगे दोस्तों। आपको संतोष का अनुभव भी प्राप्त होगा इस वर्ष। परिवार में एक से अधिक मांगलिक कार्य होने के भी योग बन रहे हैं। संतान पक्ष की उन्नति से जुड़े हुए कार्य भी आपके पूर्ण होंगे दोस्तों। वर्ष के अंत में विवाह, संतान से जुड़े शुभ कार्य होने के अच्छे प्रबल योग बन रहे हैं दोस्तों। और यदि आप विवाहित है तो आपका दाम्पत्य जीवन भी सुखद रहेगा दोस्तों। राहु के गोचर आपके लिए अच्छा है क्योंकि वह मित्र राशि है, आपके बुध की राशि में स्थित हो रहा है, तो आपके दाम्पत्य जीवन में भी मधुरता बनी रहेगी। लेकिन शनि यदि कमजोर अवस्था में है तो उसकी सप्तम दृष्टि आपके सप्तम भाव पे पड़ रही है, तो कभी-कभी आप मानसिक परेशानियों का सामना इस समय आपके हो सकता है। मन मुटाव की स्थिति भी आपके दाम्पत्य जीवन में बन सकती है। यदि आप अपने जीवन साथी पर पूर्ण विश्वास करके चलेंगे तो 2019 भी आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। प्रेमी जातकों के लिए भी समय बहुत अधिक अच्छा शुभ सिद्ध हो रहा है दोस्तों। यदि वह दाम्पत्य सूत्र में बंधना चाहते हैं, अपने प्रेम का इजहार करेंगे घर पर, तो वह उन्हें सफलता अवश्य प्राप्त होगी दोस्तों। अब हम हैं विद्यार्थी वर्ग के जातकों के लिए 2019 क्या खुशखबरी लेकर आ रहा है। यदि आप रिसर्च कार्य से जुड़ना चाहते हैं तो जनवरी से नई संभावनाएं आपका स्वागत करेगी दोस्तों। उच्चतर शिक्षा में यदि सीट के लिए कोई विवाद हो रहा है तो आपके पक्ष में फैसला भी आ जाएगा। जनवरी से मई के बीच में आपके अच्छे योग बन रहे हैं। यदि आप गवर्नमेंट सेक्टर की तैयारी कर रहे हैं तो आपको अच्छी जॉब इस वर्ष अवश्य प्राप्त होगी। यदि आप पूर्ण मेहनत से कार्य कर रहे हैं, अपनी मेहनत में यदि आपने कमी नहीं छोड़ी है तो इस वर्ष आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी दोस्तों। गोचर में ग्रहों की दृष्टि बहुत अधिक अच्छी आपके लिए बनी है। विद्यार्थी वर्ग के जातकों के लिए अच्छी बनी हुई है। सूर्य की जब जब स्थिति आपके कर्म क्षेत्र पर पड़ेगी या पंचम भाव पर रहेगी तो उस समय आपके सक्सेस के बहुत अधिक चांसेस बढ़ जाएंगे दोस्तों। अब हम बात करते हैं यात्रा व ट्रांसफर के क्या योग बन रहे हैं आपके। यदि आप नौकरी से बाहर ट्रांसफर के चाहते हैं, आपने अप्लाई कर रखा है तो आपको सक्सेस अवश्य प्राप्त होगी दोस्तों। मनचाहा ट्रांसफर आप प्राप्त कर पाएंगे इस वर्ष। जनवरी से जून के मध्य आप घर के निकट ट्रांसफर पाने में भी सफल होंगे। यदि आप अपनी जन्म पत्रिका में गुरु यदि आपके प्रबल होता है तो आपके इंक्रीमेंट भी प्राप्त कर पाएंगे, सुख सुविधाओं को प्राप्त करने में भी सक्षम होंगे दोस्तों। और आपकी धार्मिक यात्राएं भी अच्छी रहेगी इस वर्ष। यदि आप धार्मिक यात्राओं पर जाते हैं अपने घर परिवार के साथ तो वह यात्रा आपके लिए बहुत अधिक सुखद रहेगी दोस्तों। यदि आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेश भ्रमण के लिए भी जाना चाहते हैं या फिर आप व्यापार व जॉब की दृष्टि से भी यदि यात्राएं करेंगे तो भी इस वर्ष वह यात्राएं आपके लिए शुभ रहेगी। उनसे आपको कुछ न कुछ पॉजिटिव रिजल्ट अवश्य प्राप्त होगा दोस्तों। ओवरऑल देखा जाए तो धनु राशि वाले जातकों के लिए यह गोचर बहुत अधिक अच्छा साबित सिद्ध हो रहा है। बस शनि की यदि आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत कमजोर है तो आपको कुछ अशुभ परिणामों की प्राप्ति होगी, लेकिन यदि शनि अच्छी अवस्था में है तो फिर आपको बहुत अधिक अच्छी अच्छे परिणाम आपको प्राप्त होंगे दोस्तों। लेकिन यदि आप धनु राशि के जातक हैं लेकिन फिर भी आपके जीवन में कोई भी सपना पूरा नहीं हुआ है, अभी तक आपको बहुत अधिक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तो हो सकता है आपकी जन्म पत्रिका के अंतर्गत कोई मारक ग्रह की दशा में अंतर्दशा चल रही हो, क्योंकि क्योंकि हमारा सपना जब भी पूरा नहीं होता है जब हमारे ग्रह हमारे फेवर में नहीं होते हैं। उन ग्रहों को हमारे फेवर में करने के लिए हमें कौन सा ऐसा महा अचूक उपाय करना चाहिए ताकि उनके करने मात्र से ही हमारे जीवन में समस्त खुशियां हमें प्राप्त हो सके। उसके लिए आप अपनी राशि अनुसार अचूक मंत्रों का उच्चारण करें, अपने लकी कलर्स को फॉलो करें और अपने इष्ट देव का नमन अवश्य करें दोस्तों। कौन से वह कलर है, क्या आपके मंत्र हैं दोस्तों, आप मेरे वीडियोस में देखकर जान सकते हैं। और आपके इष्ट देव मंगल देव होते हैं। यदि आप हनुमान जी की पूजा आराधना करना प्रारंभ कर देंगे तो उससे आपको शनि से रिलेटेड भी शुभ परिणाम प्राप्त होगा और आपके जीवन में जो भी सपने आपने बुने हैं वह अवश्य आपके पूरे होंगे। और मंत्रों के उच्चारण में बहुत अधिक शक्ति होती है। मैं बार बार आपको यही फोर्स करती हूँ कि आपने यदि आज से ही मंत्र का उच्चारण करना प्रारंभ कर दिया तो 100 परसेंट दावे के साथ मैं कह सकती हूँ कि 2019 में आपको पॉजिटिव रिजल्ट अवश्य प्राप्त होगा। लेकिन पूर्ण विश्वास के साथ करेंगे, पूरी एकाग्रता के साथ करेंगे, तभी उसका पॉजिटिव रिजल्ट प्राप्त होगा दोस्तों। और आप चाहे तो अपना राशि रत्न भी यदि धारण करेंगे तो उससे भी हमें पॉजिटिव रिजल्ट अवश्य प्राप्त होता है। आपका राशि रत्न पुखराज होता है, लेकिन राशि रत्न धारण करने से पहले मैं आपको यही सलाह देना चाहूंगी कि आप अपनी अपनी जन्म पत्रिका का विचार अवश्य करवा ले दोस्तों, क्योंकि कभी-कभी ऐसी स्थितियां उत्पन्न होती है कि हम राशि रत्न भी धारण नहीं कर पाते हैं दोस्तों। इसलिए आप राशि रत्न धारण करने से पहले यह कुंडली का विचार अवश्य करवा ले दोस्तों। ओवरऑल देखा जाए तो धनु राशि वाले जातकों के लिए 2019 अच्छा रहने वाला है दोस्तों। यह वर्ष आपके लिए बहुत ही शुभकारी हो और कल्याणकारी हो। जो भी सपने आपने अपने जीवन में बुने हैं वह अवश्य पूरे हो, ऐसी मैं ईश्वर से कामना करती हूँ आप सभी के लिए। हैप्पी न्यू ईयर आप सभी को दोस्तों। और आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक करना ना भूलें और दूसरों के साथ भी इसे शेयर अवश्य करें दोस्तों। और कमेंट्स के द्वारा प्लीज मुझे जरूर बताएं कि आपको मेरा ये वीडियो किस तरीके का लगा दोस्तों, ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत अधिक बेटर से बेटर ला सकूं दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.